नमस्कार, मैं हूँ लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है, तिमारपुर क्षेत्र के पूर्व निगम पार्षद इंदु भूषण आज हमारे बीच में नहीं रहे। 9 मार्च 2020 आकस्मिक मृत्यु होने से आज क्षेत्र में बीजेपी के कार्यकर्ताओं के शोक सभा और क्षेत्र में काफी दुखी देखा गया है। वहीं पर 12 मार्च 2020 यानी कि आज श्रद्धा सुमन सभा किया गया। हरि मंदिर किंजवे कैंप में लोग बड़े-बड़े नेता मनोज तिवारी जी, दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष एवं सांसद मौजूद रहे, सचिन मावी जी मौजूद रहे और बहुत सारे बड़े-बड़े नेता यहाँ पर विराजमान हुए। आगे ये रिपोर्टिंग देखिए दिल्ली से। इंदु भूषण जी तिमारपुर क्षेत्र में निगम पार्षद रहते हुए पाँच साल में विकास स्तर के कई ऐसे कार्य देखे गए हैं और मैं आपको बता दूँ कि गरीबों के मसीहा इंदुभूषण जी थे। उनकी मृत्यु 9 मार्च 2020 को ब्रेन हेमरेज के कारण वह आकस्मिक मृत्यु हो गई और वह आज जो है दुख के साथ पूरा क्षेत्र जो है छाया हुआ है और आज श्रद्धा सुमन अर्पित की जा रही है और सभी लोग बड़े दुख के साथ लोग यहाँ पर हैं। और आपको बता दूँ कि पूर्व निगम पार्षद तिमारपुर क्षेत्र के इंदुभूषण जो 9 मार्च 2020 को जो है मृत्यु हो गई और आज उनकी जय जयकार जिस तरह से हो रही है, उनके गरीबों के मसीहा जाने जाने वाले इंदुभूषण जी, ऐसे कई देश में कई ऐसे कार्य क्षेत्र देखे गए हैं जो आज जो है प्रशंसनीय योग्य है। वह बीजेपी के सच्चे ईमानदार और क्षेत्र के गरीबों के मसीहा इंदुभूषण जी सामाजिक अस्तित्व का एक अलग छाप छोड़कर गए हैं। उन्होंने अपने पिताजी से काफ़ी कुछ सीखते हुए उन्होंने अपने पिता, उनके पिताजी ने कहा था कि बेटा आप तो नेता में आ गए हो, राजनीति में आ गए हो, आप जो है निगम पार्षद बन गए हो, लेकिन घर की मर्यादा, घर की ईमानदारी, मेहनत ये कभी मत छोड़ना। उसे सीख लेते हुए इंदुभूषण जी ने आगे बढ़ते रहे और वाकई में बहुत आगे हुए और आज उनकी छाप देखने को मिल रही है। उनकी हर एक बच्चा बच्चा ईमानदारी का प्रशंसा कर रहे हैं। उनकी ईमानदारी कार्यशैली आज याद करना एक इतिहास की पन्नों की तरह लिखना है और वही आज पूरे क्षेत्र में मलाल है कि ऐसे जुझारू नेता, ऐसे ईमानदार कर्मठ सामाजिक जो चौबीसों घंटा गरीबों के मसीहा के रूप में खड़े रहते थे, आज वो इंदुभूषण जी नहीं रहे।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल।